cook with gulnoor को सब्सक्राइब करिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करिए, तभी मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगी। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ chaat masala बनाने की रेसिपी। तो घर पर किस तरह से आप chaat masala बना सकते हैं, इसके लिए आज स्पेशल रेसिपी आपके लिए लेकर आई हूँ। देखिए, तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर पुदीने के पत्ते लिए हैं, ये फ्रेश मिंट लीव्स हैं। तो यहाँ पर मैंने आधा कप पुदीने के पत्ते लिए हैं और इसी के साथ दो टेबल स्पून हमने लिया है ज़ीरा। तो दो बड़े चम्मच हमने ज़ीरा लेना है और इसी के साथ में हम लेंगे एक बड़ा चम्मच काली मिर्चें और साथ में हम लेंगे यहाँ पर तीन से चार इलायची हरी वाली और पाँच से छः लौंग। इसका बिल्कुल हल्का से एसेंस हमें चाहिए। तो यहाँ पर आधा चम्मच मैंने अजवाइन लिया है और आधा चम्मच हमने हींग लिया है। यहाँ पर इन सब का टेस्ट चाट मसाले में बहुत ही अमेजिंग आता है। तो यहाँ पर छः से सात मैंने लाल सूखी मिर्चें ली हैं, आप चाहें तो अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। और यहाँ पर मैंने सात से आठ चम्मच लिए हैं बड़े वाले धनिया, साबुत धनिया जो होती है उसे मैंने यहाँ पर लिया है। ये सबसे मेन पार्ट है चाट मसाले का, इसे ज़रूर से डालना है। और इसी के साथ हम ले लेंगे यहाँ पर दो बड़े चम्मच सौंफ। इससे बहुत ही ज़्यादा अच्छा इफेक्ट आता है चाट मसाले में। वैसे तो हर घर में डिफरेंट स्टाइल से बनता है chaat masala, लेकिन इस तरह से अगर आप बनाएंगे तो बिल्कुल मार्केट वाला टेस्ट आएगा। तो यहाँ पर एक पैन को मैंने गर्म कर लिया था लो टू मीडियम फ्लेम पर और उस पर सबसे पहले मैंने मिंट लीव्स को डाल दिया है और इसे हम अच्छे से ड्राई रोस्ट करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरह से इसका कलर चेंज हो गया है। सिंपली हमें इसको सबसे पहले पैन पर स्प्रेड कर देना है और उसके बाद ये देख लीजिए आप किस तरह का कलर हो गया है। दो से तीन मिनट में ही इसका कलर चेंज हो जाएगा और ये अच्छे से ड्राई रोस्ट भी हो जाएगा। अब मज़ीद एक मिनट और इसे हम भूनेंगे और इसके बाद आप देख सकते हैं हाथ से इसको क्रश करके ये देख लीजिए किस तरह से चूरा चूरा हो गया है। तो ये रेडी है, इसको साइड में रख देंगे। तो चाहे तो आप इसे हाथों से क्रश कर सकते हैं, चाहे तो ब्लेंडर जार में डाल लें। अब पैन को हमने फिर से लो टू मीडियम फ्लेम पर गर्म कर लिया है और जितने मसाले बचे थे उन सबको इसमें डाल दिया है। तो यहाँ पर सिर्फ हींग को हम रोक लेंगे, उसे हम लास्ट में ड्राई रोस्ट करेंगे जब पैन हल्का सा गर्म होगा बस। तो यहाँ पर इन सबको डालकर हमें ड्राई रोस्ट कर लेना है चार से पाँच मिनट के लिए। बस इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाए। इसको हंड्रेड परसेंट नहीं भूनेंगे कि पूरा काला नहीं करना है हमें इसको, बस थोड़ा सा इसका कलर चेंज हो जाए और ये अच्छे से भुन जाए। इसमें से जो एरोमा है बहुत अच्छी सी खुशबू आना शुरू हो जाएगी, तब तक के लिए हमें इसको भूनना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कितने अच्छे से भुन चुका है। अब हम इसको थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे और उसके बाद इसको ब्लेंडर जार में डालकर पीस लेंगे। तो यहाँ पर इसको दो बैचेस में हम ब्लेंड करेंगे। तो यहाँ पर इस मसाले को हमें ठंडा करके ही पीसना है, क्योंकि अगर हम गरम गरम में पीस देते हैं तो इसकी जो स्मेल है या जो इस एसेंस है वो निकल जाती है। तो यहाँ पर हमने इसको पीस लिया है, आप देख सकते हैं कितने अच्छे से ये ब्लेंड हो गया है और बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है। अब इसमें दो तीन एसेंशियल जो स्पाइसेस हैं वो भी हमें ऐड करने हैं। तो यहाँ पर इसको एक प्लेट में हमने निकाल लिया है। अब बाकी की चीज़ें इसमें ऐड करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने चार टेबल स्पून लिया है काला नमक, उसे डाल देंगे हम। और इसी के साथ एक छोटा चम्मच लेंगे हम सफ़ेद नमक, इसे हमने डाल दिया है।
और साथ में हमने लिया है चार से छः बड़े चम्मच आमचूर का पाउडर, ड्राई मैंगो पाउडर, जिसे मैंने पैन पे हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लिया था हल्के गर्म पैन में, ताकि ये बिल्कुल मसाला हमारा ख़राब ना होने पाए। दो से तीन महीने ये आराम से आपका चल जाएगा, ना ख़राब होगा और बहुत ही अच्छी सी इसमें खुशबू भी बनी रहेगी। तो यहाँ पर इन सबको डालकर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी इसमें एक और एसेंशियल चीज़ बाकी है जिससे इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग हो जाएगा। तो यहाँ पर इन सब चीज़ों को डालकर हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे दो छोटे चम्मच शक्कर पिसी हुई। इसको सिंपली मैंने ब्लेंडर जार में डालकर पीस लिया था। तो यहाँ पर अगर आपके पास पिसी हुई शक्कर नहीं है तो आप इसे पूरी वाली शक्कर को ब्लेंडर जार में मसाले के साथ डालकर पीस सकते हैं। तो इसको डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर शक्कर की जगह पर आप अनारदाना भी डाल सकते हैं, जिससे बिल्कुल मार्केट वाला टेस्ट आएगा। सिंपली जो अनार के दाने होते हैं उन्हें धूप में सुखाकर आप उसको पाउडर बनाकर डाल सकते हैं या इसके साथ में पीस सकते हैं। तो ये बिल्कुल मार्केट जैसा हमारा chaat masala बनकर रेडी हो गया है। अब आप इसे रगड़ा पूरी चा, फ्रूट चाट के साथ या फिर आलू की टिक्की के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। और भी बहुत सारी चीज़ों के साथ घर में हमेशा काम आता है। तो आप इस तरह से बना सकते हैं। ये बहुत ही इकोनॉमिकल है और साथ में बहुत टाइम सेविंग भी है, बहुत टाइम नहीं लगता इसको बनाने में और इसी के साथ ये मनी सेविंग भी है। और टेस्टी तो ये इतना ज़्यादा है कि अगर आप इसे एक बार बना लेंगे तो मार्केट से बिल्कुल भी नहीं लाएंगे। तो जब हम मार्केट से लाते हैं दस रुपये वाला पाउच, उसमें एक से दो चम्मच होता है बस। तो यहाँ पर इसको आप इतना ढेर सारा बनाकर रख सकते हैं, बहुत ही कम दाम में बहुत ज़्यादा एक सा बनकर तैयार हो जाएगा। अस्सलाम वालेकुम, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ homemade garam masala बनाने की रेसिपी। तो घर पर आप किस तरह से बहुत ही आसान तरीके से garam masala बना सकते हैं, आज की रेसिपी में आपको बताएंगे। तो सबसे पहले मैंने चार टेबल स्पून ली है साबुत धनिया और चार ही टेबल स्पून मैंने यहाँ पर ज़ीरा लिया है। ये दो मसाले हमारे garam masala का बेस बनाएंगे। इसके बाद हम यहाँ पर लेंगे चार से पाँच जो सिनामन स्टिक होती हैं, जिसे आप दालचीनी की लकड़ी बोलते हैं इसे, और साथ में मैंने लिया है चार से पाँच जावित्री। और इसके बाद हम इसी के साथ में ले लेंगे एक बड़ा चम्मच काली मिर्चें और इसी के साथ में हम लेंगे पाँच से छः बड़ी इलायची। तो ये मसाले हमारे garam masala में सौंधापन देंगे और इसके बाद जो हम मसाले यूज़ कर रहे हैं इससे हमारे मसाले में खुशबू आएगी। तो एरोमा जो होता है garam masala का वो इससे आएगा। तो यहाँ पर चार से पाँच मैंने स्टार वाले फूल लिए हैं और इसी के साथ मैंने एक बड़ा चम्मच लिया है लौंग और दो बड़े चम्मच मैंने यहाँ पर ली है इलायची हरी वाली, इससे बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी हमारे garam masala में। और इसी के साथ सात से आठ पत्ते हमने यहाँ पर लिए हैं तेज़ पत्ते, जिसे बे लीव्स बोलते हैं। और अगर आप इसे गर्मी में बना रहे हैं तो आपने एक चम्मच इसमें डालना है सौंफ। इससे क्या होगा, हमारा जो garam masala है वो बैलेंस रहता है और इसमें बहुत ज़्यादा हार्डनेस या तेज़ी नहीं रह जाती है। और अगर आप इसे जाड़ों में बना रहे हैं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं और सिर्फ जायफल को डाल सकते हैं। तो यहाँ पर हम लेंगे एक मीडियम साइज़ का जायफल, जिसको डालने से हमारा जो मसाला है बहुत ही ज़्यादा इसमें एसेंस अच्छी सी आती है। तो यहाँ पर एक मैंने मीडियम साइज़ का जायफल लिया है, इसकी एसेंस बहुत ही अच्छी आती है। तो इन सारे मसालों को हम साइड पर रखेंगे और पैन लेंगे जिसे मैंने लो टू मीडियम फ्लेम पर मीडियम हॉट कर लिया है। अब इसके बाद हमने जो साबुत धनिया और ज़ीरा लिया था इसे डाल देंगे और इसको ड्राई रोस्ट कर लेंगे।
तो यहाँ पर हमें सेवेंटी से एट्टी परसेंट इसको ड्राई रोस्ट करना है। बहुत ज़्यादा हमें इसको नहीं भूनना है कि पूरा हंड्रेड परसेंट यहाँ पर हम नहीं भूनेंगे इसको, वरना ये काले हो जाएंगे और इसकी जो खुशबू है वो भी उड़ जाएगी। तो यहाँ पर बस इतना हमें भूनना है कि इसमें खूब अच्छी सी खुशबू आना शुरू हो जाए और जो ये हमने मसाले डाले हैं ये चटक कर फूल जाएँ। तो यहाँ पर बहुत ही अच्छी सी इसमें खुशबू आना शुरू हो गई। हमने इसको एक साइड पर निकाल कर रख दिया है। अब इसी सेम पैन में बाकी के जो बचे हुए मसाले थे उन्हें हम डाल देंगे। तो यहाँ पर इनको भी हम सेवेंटी से एट्टी परसेंट कुक करेंगे और गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम ही रखेंगे। बहुत तेज़ फ्लेम पर हमें इसे जलाना नहीं है, बस हल्के से इसको भूनना है। जितने भी मसाले हैं सब फूल जाएंगे थोड़े से और क्रैक हो जाएंगे। तो garam masala में तीन चीज़ें ही अहम होती हैं। सबसे पहला तो जो हमारा बेस का मसाला था, जो साबुत धनिया और ज़ीरा था, और उसके बाद जो सोंधेपन के मसाले हैं और साथ में खुशबू के मसाले, इन तीनों मसालों को मिलाकर हमारा जो garam masala है वो बिल्कुल बैलेंस अच्छा सा बनता है। तो यहाँ पर देख लीजिए अच्छे से ये ड्राई रोस्ट हो गया है, इसमें बहुत अच्छी सी खुशबू भी आ गई और ये अच्छे से क्रैक भी हो गए हैं, फूल गए हैं सारे मसाले। तो अब हम इसे एक प्लेट में साइड में निकाल कर रख लेंगे। और फिर हमने जो सौंफ ली थी उसे हम यहाँ पर बिल्कुल हल्का सा इसमें रोस्ट करेंगे जब पैन हल्का सा गर्म होगा। तो गैस की फ्लेम को ऑफ़ करके ही हम हल्का सा पैन में इसको ड्राई रोस्ट कर लेंगे और इसके बाद इसको निकाल लेंगे, अलग रख लेंगे। और जो ये गरम मसाले हैं अब हम इन्हें मिक्सर में डालकर पीसना है, लेकिन उससे पहले जो ये बड़े-बड़े मसाले हैं इन्हें हम मॉर्टर में डालकर कूच के थोड़ा सा छोटा कर लेंगे, क्योंकि हम अगर डायरेक्ट मिक्सर में डाल देंगे तो मिक्सर के जो ब्लेड्स हैं वो ख़राब हो सकते हैं। तो इसे हम पहले थोड़ा सा कूट लेंगे, जब ये छोटे-छोटे पार्टिकल्स में हो जाएगा तब हम इसे ब्लेंड करेंगे। तो यहाँ पर देख लीजिए इसको मैंने छोटा-छोटा सा क्रैक कर लिया है और अब हमने मिक्सर जार लिया है और इसमें हम दो से तीन बैचेस में इसको ब्लेंड करेंगे। एक साथ इकट्ठा डालकर नहीं पीसेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके पीसेंगे। तो यहाँ पर ये पहले बैच का मसाला पिस गया है और ये दूसरे बैच का मसाला है। और इसके बाद हमने जो साबुत धनिया और ज़ीरा और सौंफ लिया था उसे हम डालकर ब्लेंड करेंगे और इसे भी इसी मसाले में मिक्स कर देंगे। और इसके बाद हमने यहाँ पर आधा छोटा चम्मच लिया है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। आप चाहें तो इसे डालें, चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं। इससे इसका कलर बहुत ही अच्छा सा आ जाएगा। तो बहुत ही मज़ेदार सा हमारा homemade garam masala बनकर रेडी हो गया है, बिल्कुल मार्केट स्टाइल। आप भी इसे घर पर ज़रूर से ट्राई करें।